के एक गाइज वीडियो नाइकर लेगर रएचणाश्यैड इस वीडियो में बात करने वाला है रिएलिक्रिक 70 बैंटिंग टिप्स के बारे में इस फीडियोमे आपको ऐसे बहत्रीन टिप्स बताने वाला हूँ जिससे आपि चली boundary मार सकते हैं 6 और 4 easily मार सकते हैं मैं आपको बहुत थी deeply बताने वाला हूं कि किस बाल पे कौन सा short खेलना है आपको जियां अगर आपको एक बार ये बाते समझ में आ गई तो आप easily इस गेम में 4 या 6 किसी भी बाल पे मार सकते हैं तो ये वीडियो आप पूरा देखिएगा कहीं इस कीप मत करिएगा क्योंकि पहुत सारे लोगों को जब रियल क्रिकेट 22 फर्स टाइम खेलते हैं या फिर बार बार खेलते हैं तो उनको बाउंडरीज मारने में बहुत जादा दिकत होती है और क्या होता है के उनका बार बार वीकेट गिड़ता रहता है मैंने एक वीडियो अपलोड किया जिसमें मैंने बहुत यी अच्छे से जो हमें स्कूर दिया गया था उसको मैंने कम्प्लीट किया मतलब कि मैंने first balling किया था और 90 या फिर 92 रन हमें मारना था 10 ओबर में और उसको इजली हमने कंपलीट कर दिया था एक ओबर पहले ही तो उसमें बहुत सारे लोगों को कनिफ्यूजन था कि यह इजी वाला है तो हम आपको देखिए हम यहां पर क्लिक करते हैं ठीक है तो यहां पर देख लिए हम बै यहां पर रखेंगे देख लिए बैटसमें डिफेंसिव और यहां पर लिखा हुआ है बैटसमें हैंड तो हम राइट पर क्लिक करेंगे बॉलर टाइप तो हम फास्ट बॉलर लेंगे बॉलर हैंड तो हम राइट और बॉलिंग साइड ओभर तो हम यहां पर क्लिक कर देख है अब हम इस पर क्लिक करते हैं अब यहां पर देखिए हमें क्या करना है देखिए मैंने यहां पर गुड़ लेंज सेलेक्ट किया है और आप ध्यान से देखिएगा सौट सेलेक्शन कैसे करना है यहां लिजिए गुड़ लेंज पर बॉल आ रही है और देखिए बॉल कहां गिर रहे अगर आपको सौट मारना है तो यहां पर मैं लॉप्ट पे क्लिक करता हूं और आउट सिंगर है तो आउट सिंगर को हम इजली 6 मार सकते हैं कुछ इस तरह से यहां पर देखिए तो यहां पर मैंने क्या किया लॉप्ट पे क्लिक किया और करसर को यहां पर देख लि और लेककतर आयेगा तो आपको back foot से खेलना है और यहां पे कर्सर आपको रखना है और मलगतें नि도 पर समस्दिक्षे दखने से थे वह सव मैं आपको पूरे डीटेल में बता देता हूं सबस्पहलेल हम good length पर ही बात करने वाले हैं अगर unos 20 गेलहा हैто इसको भी हम इजली 6 मार सकते हैं या फिर 4 मार सकते हैं कुछ इस तरह से देखिए तो जो भी good length पे ball आएगी यहाँ पे off side में ध्यान रखना है आपको off side में उसको हम deep point पे 4 या 6 मार सकते हैं इजली चाहे हो leg cutter हो, in swing हो, out swing हो, straight हो जैसे यह leg cutter है तो leg cutter को हमें क्या करना है, back foot पे यहाँ पे खेलना है, कुछ ही इस तरह से देखिए और हमारा cursor के यहाँ पे है, देख लिए right side में हमने थोड़ा सा उपर रखा हुआ है तो हर एक side जो भी good length पे off side पे आएगी, मैं हर एक ball पे 6 मार सकता हूँ good length की अभी मैं बात कर रहा हूँ, फिर से leg cutter है तो फिर से मैं यहाँ पे back foot पे ही click करके इसको easily 6 या 4 मार सकता हूँ, तो यहाँ देख लिए जो मैं बार बार एक ही start खेले जा रहा हूँ और ऐसा नहीं कि मैं चूक भी रहा हूँ, बिल्कुल मैं चूक बिल्कुल भी नहीं रहा हूँ फिर से leg cutter है, फिर से हम back foot पे जाएंगे, और loft पे click करेंगे और उसके बासे यहाँ पे फिर से हम 6 या 4 easily मार देंगे और यह जितने भी आप shot देख रहे हैं, सभी deep point पर ही जा रहा है यहाँ, deep point और deep cover के बीच में, अब यहाँ पे out singer आ गया है तो इसको कैसे खेलना है चलिए हम आपको आता है, जैसे out singer या फिर in swinger हो तो हम आपको होता है कि इसको भी आपको semi खेलना होता है, loft पे click करिए यहाँ पे देखिए जैसे माली जै क्या आएगा हम देखते हैं सबसे पहले तो तो यह slow है तो slow को भी हमें loft पे click करना है और front से easily खेल लेना है, कुछ इस तरह से देखिए और यह deep point पे 4 या 6 आपको मिल जाएगा, तो आपको इतना तो समझ में आ गया होगा कि good length की ball अगर off side में हो तो कैसे खेला जाता है out swing, in swing को भी आप easily 6 या 4 मार सकते हैं, जैसे out swing है तो हम यहाँ पे click करते हैं और फिर front put से हम इसको easily मार सकते हैं, देखिए तो इतना तो आपको समझ में आ गया, अब जैसे माल लेजिए, अगर short ball हो तो अगर माल लेए यहाँ पे short पे click करता हूँ, सबसे पहले मैं आपको एक और चीज़ दिखा देता हूँ, यह सभी short खेलने से पहले, चलिए हम थोड़ा back जाते हैं, अगर आपको short selection नहीं समझ म आपको दिखा दे रहा हूँ, देखिए, मैं यहाँ पे थोड़ा back जाता हूँ, मुझे सब कुछ पता है कि कौन से बाल पे हमें, कौन सा 6 या 4 मारना कि इस तरह से, और थोड़ा back जाते हैं, और short selection से पहले मैं यहाँ पे कुछ आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे चलते से हम कौन सा short लगा सकते हैं, जैसे मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया, मैं यहाँ पे जो हमारा preset है, वो मेरा first ही था preset, मैं preset second आपको किसी और वीडियो में बताऊंगा, यह मेरा preset first ही है, तो मैंने इस पर click किया, और देखिए, अगर हमें अपने cursor को यहाँ पे click कर दे र आता है, वो यही short सा, देख लिए, बिल्कुल सेम यही short था, इसमें कोई भी बदलावने, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, यह नहीं कि मैं नीचे से खिल ला तो यहाँ देख लिए, नीचे से कुछी तर सा, और यही short मैं खिल आता है, हैस्टेग 134 नमबर का ज इसको बदल कर दूसरा करूँगा, तो यहीं left पर भी उसी ball पर हम कोई और short खेलेंगे, जैसे कुछ इस तरह से देख लिजिए, लेकिन अगर हम यह वाला short खेलेंगे, तो फिर हम deep point के उपर से नहीं मार पाएंगे, 6 या 4 जी है, वो फिर deep cover के पास जाएगा, और वो ball good length की नहीं होगी, या तो full length होगी, या फिर yorker होगी, yorker को भी थोड़ा मारना मुश्किल होता है इस तरह से, लेकिन जो full length की ball होती है, उसको अगर off side में आ रहा है था हम यह वाला short खेल सकते हैं, लेकिन फिलहाल में हम इसको नहीं रखने वाले हैं, और एक और short हमें मिल जात करना होता है, उसके बाद मान लिजा, अगर आपको yorker ball आ रही है, मैं सबसे पहले यहाँ पे आप चेक कर लिएगा काउन काउन से short किस किस तरह से लगाया जा रहा है, अगर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, तो देखिए, यहाँ पे defensive ही है, और यहाँ पे loft पे अगर हम क्लिक करते हैं, तो यहाँ पे जो आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे कौन सा short खेलेगा, तो कुछ इस तरह से खेलेगा, देख लिजे, यहाँ पे कुछ इस तरह से short खेलेगा, और इस short को अब खेला जाता है, जब कोई spinner हो, जी है, या फिर मान लिजे fast baller ही हो, और gate full length हो, तो कुछ इस तरह से short खेला जाता है, उसके बाद से मान लिजे, अगर ball yorker हो, तो उपर हम select आरना है, और देखे तो उसके बाद से हम कुछ इस तरह से पीछे खेल सकते है, yorker ball पे, आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा हो, left पे click करेंगे, और front foot पे click करेंगे, 394 नमबर क 6 भी मिल जाता है, लेकिन 4 ज्यादा तर आता है, तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि हमें कौन से बाल पे किस तरह से 6 मारना होता है, अगर हम यहाँ पे click कर देखेंगे, थोड़ा और हम यहाँ पे करते हैं, तो यहाँ पे front foot पे कौन सा short खेला है, तो देखेंगे, यह fast ball और फेक रहा है, तो आपको loft पे click करना है, ठीक है, loft पे click करना है, उसके बास से जिधर भी ball फेक रहा है, अपने cursor को उधर करना है, और फिर front foot या फिर back foot से short लगाना होता है, जालतर मैं use करता हूँ front foot और back foot, क्योंकि इन ही दोनों पे मैं जालतर 4-6 collect कर पाता हूँ, तो अगर आप post छक्के चोके मारने हैं, तो सबसे पहले तो loft पे click करिएगा, उसके बास से कुछ और selection करिएगा, जी यहां, अगर आप push पे click करेंगे, पुस वाले पे, तो आप कभी भी 4 या 6 नहीं मार पाएँगे, example के तोर पे जैसे मैं आपको थोड़ा यहां पे close जाता हू ठीक है, हम इसको cut करते हैं, और इसके बास कुछ देर के बास और हम back आएगे, जैसे मैं net में चलता हूँ, और यहां पे batting पे click करता हूँ, ठीक है, और अब हम play कर देते हैं, अब यहां पे मैं जो भी sort खेलना था, good length पे देखिए, जो भी sort खेलना था, अब देखिए, good length पे जो ball है, देखिए, हम sort खेलना है, तो हम loft पे सबसे पहले click कर देंगे, यह leg cutter रहते हैं, इसको हम easily खेल सकते हैं, देखिए, sort खेलने के लिए, sort हमें खेलने के लिए loft पे ही हमें click करना होता है, जी यहां अगर हम six four मारना है तो हमें loft पे ही click करना पड़ेगा, उसके बास से हम front force पे click करेंगे या फिर जो भी करना होगा हम करेंगे जैसे हम आप देखिए हमने loft पे click किया और यह leg cutter है तो हम क्या करेंगे यहाँ देखिए इसको थोड़ा सा देखिए यह भी 4 या 6 चला गया तो हमें shot खेलने के लिए loft पे click करना हो उसके बास से हम अपना back foot यूज कर आप से आप देख लिए push करने पर आपको सिर्फ एक run दो run ही मिलने वाले हैं अगर आपको छक्के चोके मारना है तो आपको loft पे ही click करना होगा तो यह बात आप ध्यां से गांठ वान लिजेगा या फिर stroke पर भी थोड़ा वह ताब मार सकते हैं लेकुन उस level का नहीं जी य अगर आप push पे click करते हैं तो कभी भी आप खेलना ही पाएंगे मैं आपको दादू कभी भी नहीं short selection कर पाएंगे आपको push तभी करना है अगर spinner है तो push करिए ताकि आपका wicket बचा रहा है आप spinner पे short selection मत करिएगा छक्के चोके मारने की कोशिस मत करिएगा कभी भी आप ज्य लॉफ्ट पे ज्यादातर catch हो जाता है मेरे इसाब से तो आपको spinner पे stroke का ही इस्तमाल करना है ज्यादातर आप spinner को जाके लॉफ्ट पे click करके 6 मार रहा है और अपना wicket खोर रहा है तो आपको ऐसी गलतियां बिल्कुल भी नहीं करना है और एक की दूखी के लिए आपको push का इस्तमाल करना है बिल्कुल आपको ऐसा नहीं है कि 6 मारने चले जाएंगे सिर्फ push करके push करके आप एक की या फिर डवल ही ले सकते हैं अगर हम बात करें यहाँ पे 6 और 4 की तो आपको left पे ही click करना होगा अभी हम good length की ball के बारे में बात कर रहे थे अब हम बात करते हैं सब फुल लेंथ की ball पर हम कैसे कैसे short खेल सकते हैं हम इसको straight सीधा मार सकते हैं बिल्कुल देखी कुछ इस तरह से देखिए यह 26 या 4 हमें मिल जाएगा इसलिए तो full length की ball को तो सब को ही मार लेता है मतलब full length की ball ज्यादा आसान होता है खेलना और यहार कर बहुत सारे लोग confusion ह होता है तो यार कर कोसिस करिए कि आप पीछे खेलिए जी यहां पीछे बिल्कुल मार यह जिसको हम long stop बोलते हैं पीछे बिल्कुल मज़े से मैं यहां और इसको कुछ इस तरह से आप मार सकते हैं पीछे देखिए कुछ इस तरह से यहां पर आपको दिखाई दे रहा होगा और यहां पे अगर आप इस तरह से साट खेलते हैं तो आपको सिंगल डवल फोर भी मिल सकता है इजली मैं आपको बार बार यह साट खेल के दिखा देता हूँ देखिए आप लॉफ्ट पे किलिक करेंगे और यहां पे देखिए उपर ले जाएंगे करसर को और फ्रांट फू पे जाएंगे और कुछ इस तरह से मार देंगे देखिए और यह भी हमें 4 या 6 मिल जाएगा अगर फिल्डर नहीं होगा तो अगर माले जाए आपको यहर कर भूल पे सिंगर या डवल लेना है तो फिर आप स्टोक पे क्लिक करिए और यहां पे करिए और इजली आप फ्रा यहां पे क्लिक करिए और इजली आप यहां पे इसको रोक सकते हैं कुछ इस तरह से इस पर आपको कोई भी रन नहीं मिलेगा जो भी यहार कर बॉल आ रही है अगर माले जाए अगर आप पुस पे क्लिक करते हैं पूस और उसके बास आप करसर को नीचे की तरफ लाते हैं और फ्रांट फूट पे खेल लेते हैं तो आपको बिल्कुल भी रन नहीं मिलेगा यहां पे कुछ इस तरह से और आपका विकेट भी बचा रहाए जैसे अगर आप रोक रहें जैसे आप देखते होंगा कि यहार कर बहुर को रोका जाता है बस आराम से ताकि हमारा विकेट पुस्ट पे क्लिक करिए उसके बाद से आपको क्या करना देखिए इन स्विंगर है तो इन स्विंगर को भी आप फ्रांट फूट पे एजली रोक सकते हैं कुछ इस तरह से देखिए और इस तरह से आपका विकेट बचा रहाएगा तो आप समझ गए होगी गुड लेंद कैसे खिलना अब ही हम जो राइट एंड बॉलर है उसके बारें बात कर रहे थें अगले वीडियो में बात करेंगे जो हमारे लेफ्ट हेंडबालर होते हैं और बहुत सारे बैटिंग टिप्स अब ही आने वाले हैं तो इसके लिए आप चैनल को सब्स्क्राइब कर आपको पसंद आया होगा और अगर आपको कुछ भी डाउट होते हैं आप हमें कमेंट करके बताईएगा थैंक्स फर वाचिंग